नमस्कार फ्रेंड, जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि हिंदी माध्यम के लिए विभिन्न जो फेमस न्यूज़पेपर हैं तो उनके जो आर्टिकल और एडिटोरियल हैं तो उनमें UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट प्रोमिनेंट और अप्रोप्रिएट जो भी आर्टिकल और एडिटोरियल होंगे, हम उनको, उनका यहाँ पास कंपाइल करके और उनको यहाँ पास डिस्कस किया जाएगा, जो कि आपके लिए UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो यहाँ पर जैसे कि दैनिक जागरण, दैनिक भास्कर, अमर उजाला, है ना, नवभारत टाइम्स, जनसत्ता, बिजनेस स्टैंडर्ड के जो भी महत्वपूर्ण आर्टिकल और एडिटोरियल होंगे तो वो यहाँ पास से उसकी सीरीज ही चालू हो रही है यहाँ पास से दोस्तों। तो ये पहले सीरीज़ है, तो इसी वजह से हम यहाँ पास per day day by day के हिसाब से डिस्कस करेंगे और जो कि UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही रिलेवेंट आर्टिकल और एडिटोरियल को ही उठाया जाएगा और पॉलिटिकल आर्टिकल वगैरह जो होंगे तो उनको स्किप किया जाएगा। तो यहाँ पास से ये आर्टिकल मैं आशा करूँ कि यहाँ पास UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल जो है तो हिंदी माध्यम के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे दोस्तों। तो हम शुरू करते हैं आज का पहला आर्टिकल दैनिक भास्कर से है। ये संपादकीय है, प्लास्टिक नहीं की अपील अच्छे पर विकल्प कहाँ है। तो इस संपादकीय में जैसे है कि जैसे अपने प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से ही जैसे प्लास्टिक मुक्त भारत की जो प्रतिबद्धता जताई थी और उसको 2 अक्टूबर से पूरी तरह से पूरे देश में लागू करने की बात की गई थी, उसी के बारे में यहाँ पास इस संपादकीय में कहा गया है कि जैसे कोई भी जैसे कोई भी योजना हो या कुछ भी चीज़ हो, कोई भी मुहिम हो, तो उसके लिए समाज की भूमिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। समाज की सहयोग के बिना किसी भी चीज़ को हासिल नहीं किया जा सकता है। और इसमें से जैसे कि स्वच्छता के लेकर के देखा जाए तो स्वच्छता को यहाँ पर आज एक जन आंदोलन के रूप में स्वच्छता को देखा गया है, जो कि बत्तीस परसेंट से शुरू होकर के आज नाइन्टी सेवन परसेंट तक स्वच्छता भारत में आ गई थी। एक बहुत ही बड़ी भारत की अचीवमेंट है। तो इसी हिसाब से प्लास्टिक मुक्त भारत की यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम प्लास्टिक मुक्ति भारत में जो प्लास्टिक तो आज यहाँ पास कह सकते हैं कि पूरी हमारे समाज के एक अभिन्न हिस्सा ही बन गया है। तो इसमें से देखें कि इसके लिए इस इसका कोई सब्सटीट्यूट यदि हम सब्सटीट्यूट क्या आ गया है, इसका कोई बेहतर विकल्प भी चाहिए ना, क्योंकि आज तो प्लास्टिक देखें तो हर जगह है, चाहे हमारे घर के हर चीज़ों पे मोस्टली प्लास्टिक का ही उपयोग देखा जा सकता है, है ना, चाहे कोई भी मटेरियल हो, है ना, जैसे कि प्लास्टिक के पॉलीथीन में दूध वगैरह हो, है ना, या कि बिसलेरी बॉटल वगैरह हो, हर चीज़ें तो प्लास्टिक पे ही डिपेंड है पूरी तरह से। तो प्लास्टिक इसका कोई बेहतरीन सब्सटीट्यूट जब तक आ नहीं जाएगा तब तक तो वो उसकी जगह नहीं ले सकता है पूरी तरह से, है ना। तो उसके लिए क्या प्रयास हो रहे हैं ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जैसे कि अभी हाल ही में इसके बारे में यदि प्लास्टिक बंद हो जाएगा तो इसके बारे में एक नए कुछ आंकड़े आए हैं जिसमें से साढ़े सात लाख करोड़ रुपए का ये जो उद्योग है प्लास्टिक उद्योग, तो इसमें से जो करोड़ों लोग प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हैं। तो निश्चित तौर पे प्लास्टिक पर्यावरण के लिए तो नुकसान नुकसानदेह है, इसमें इसे नज़रअंदाज बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता है। लेकिन क्या इसकी जगह पे कोई एक सस्ता, सुंदर और टिकाऊ विकल्प मिल चुका है क्या, आ गया है, ये भी बहुत ज़रूरी है जानना, है ना, क्योंकि बिना इसके तो संभव नहीं है कोई, मतलब इसका एक सब्स्टिट्यूट, बेहतर सब्स्टिट्यूट होना बहुत ज़रूरी चीज़ है, तभी हम अपने पर्यावरण को बेहतर तरीके से संरक्षित भी रख पाएंगे, है ना, और जो कि हमारे जीवन के लिए मतलब काफ़ी बेहतर होगा। यहाँ पर से देखें कि कोई भी जैसे यदि हम जनता की बात करें तो जनता को कोई भी जैसे प्लास्टिक को प्रतिबंधित ही करना है तो इसमें हम जनता भय के डर से तो उन चीज़ों को लागू कर लेगी, मतलब उनको करेगी, लेकिन इसका एक बेहतर उदाहरण देखते हैं। जैसे अपने सख्त कानून जो या इसके यातायात वाले कानून जो इम्प्लीमेंट हुए हैं गवर्नमेंट के द्वारा, तो इसमें से देखो कि ये कागज़ वगैरह बनाने के लिए, ड्राइविंग लाइसेंस के लिए, है ना, प्रदूषण प्रमाण पत्र के लिए जो लाइनें इतनी लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं, तो इससे ये एक समस्या ही खड़ी हो कि इतने ज़्यादा कड़े जो प्रतिबंध, मतलब इसने सरकार ने इतने कड़े कानून तो ला दिए हैं, लेकिन पूरी तरह से उस तरह से अपना इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी तरह से एडमिनिस्ट्रेशन बेहतर तरीके से नहीं सक वो हो पाया है। इसमें देखो करप्शन की भी मतलब कई गुना करप्शन भी बढ़ जाता है। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि हम किसी भी जैसे कोई भी कानून है तो उसके लिए एकदम ना कि पूरी तरह सीमा डेडलाइन ही डिसाइड कर दे, बल्कि उसका बेहतर तरीके से समन्वय के साथ उसको एक स्ट्रेटजी के तहत उन चीज़ों को फॉलो किया जा सकता है। तो देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल अपना है बिजनेस स्टैंडर्ड का कुपोषण से जंग, जो कि UPSC का UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक कुपोषण माना जाता है। तो कुपोषण के लिए देखो यहाँ दोस्तों, ऐसे कुपोषण के खिलाफ भी एक आंदोलन की बात की जा रही है, जैसे कि अपने पीएम जी भी मन की बात में भी इसके बारे में डिस्कस करते ही रहते हैं, और इसे भी एक जन आंदोलन के रूप में खड़े करने की बातें हो रही हैं, है ना। और वैसे भी यहाँ पास जैसे हमने बहुत ही ज़्यादा आर्थिक प्रगति, गरीबी में कमी, है ना, बहुत ही खाद्यान्न उत्पादन और सरकार द्वारा विभिन्न प्रकार के कई योजनाएं तो लागू की गई हैं, लेकिन उनका कहते हैं कि बहुत मतलब सकारात्मक परिणाम देखने को नहीं मिला है, है ना। हमारी समस्याएं लगभग कोई उन्हें बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को नहीं मिला है, उसी तरह से समस्याएं बनी हुई हैं। यहाँ पर से एक रिपोर्ट का जिक्र किया गया है कि जो कि संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम 2019 की एक खाद्य एवं पोषण सुरक्षा रिपोर्ट है, तो ये 2015-16 के आंकड़ों पर आधारित है। तो इसमें से कहा गया है कि जो देश की आबादी है उसका 38.4 फीसदी, 38.4 फीसदी जो हिस्सा है तो भीषण कुपोषण से त्रस्त है, और वहीं 35.7 फीसदी जो थर्टी फाइव पॉइंट सेवन फ़ीसदी जो है बच्चों का वज़न सामान्य वज़न से कम है। ये बहुत ही भयावह समस्या है। और साथ ही यहाँ पर से जो है तो fifty eight point five fifty eight point five फ़ीसदी जो है तो वो रक्ताल्पता से जूझ रहे हैं। तो ये अपने देश की एक बहुत ही बड़ी समस्या, गंभीर समस्या है। और ये समस्या सिर्फ गरीबों में नहीं बल्कि यहाँ पर सामा इस इसमें तो अमीरों में भी ये समस्याएँ सामान्यतः मोटापा है है ना, या पोषण का असंतुलन हो जाता है, उससे भी ये समस्याएँ उनमें भी देखी जाती हैं, है ना। तो जैसे अभी देखे जाए कि विभिन्न प्रकार के जो सरकारों ने कदम उठाए हैं खाद्य सुरक्षा को लेकर के, तो उनमें जैसे भोजन का अधिकार अधिनियम अधिनियम लाया गया, है ना, ग्रामीण रोज़गार गारंटी अधिनियम मनरेगा आया, तो इनसे तो जो है तो अल्प पोषण भूख की जो समस्या है उनसे कोई ख़ास कमी नहीं देखने को मिली है, है ना। हाँ, ये ज़रूर है कि जो भूख से भूख की समस्या पहले बहुत ज़्यादा भयावह रूप से थी, तो उसमें थोड़ी बहुत कमी, मौत मृत्यु के मामले में तो कमी आई है, लेकिन उसकी जो गुणात्मक रूप से जो होना चाहिए उसके वांछित परिणाम तो वो देखने को नहीं मिले हैं। और जैसे कि वृद्धि में धीमापन है, कम वज़न है, मस्तिष्क का ज़्यादा अच्छे तरीके से डेवलप ना होना है, है ना, कमज़ोर प्रतिरक्षा की समस्या है, ये जो है तो ये समस्याएँ जो हैं तो अपर्याप्त पोषण की ही समस्या हैं। ये ये पोषण के ही निशानी, आप यानी कि बेहतर तरीके से पोषण न हो पाने की ही निशानी है, है ना। और इससे जो श्रम उत्पादकता है तो वो भी प्रभावित होती है कुपोषण की वजह से ही, है ना। तो यहाँ पर से जो है तो हमने 2018 में राष्ट्रीय पोषण अभियान की शुरुआत सरकार ने किया था, ठीक है। तो इसमें से जिसका लक्ष्य था कि बच्चों बच्चियों महिलाओं में कम वज़न, लंबाई न बढ़ने, है ना, अल्प पोषण और रक्ताल्पता जैसी समस्याएं हैं, तो उनमें सालाना दो से तीन फीसदी की कमी लाना था। ये राष्ट्रीय पोषण अभियान की जो है तो टारगेट था सरकार का, और जिसका जो आगे नाम बदल करके पोषण अभियान कर दिया गया है। और इसका 2022 तक अब जो है तो सरकार का 2022 तक कुपोषण मुक्त भारत करने का लक्ष्य यहाँ पर बहुत ही, जो कि बहुत ही बड़ा टारगेट गवर्नमेंट का है। तो इसके, इसको अचीव करने के लिए 2022 एक सीमा डिसाइड की गई कुपोषण मुक्त भारत बनाने की। तो इसी बारे में है कि अब यहाँ पर यदि लक्ष्य तो बना ले, लेकिन इसी तरह यदि हालात रहे और हम अपने लक्ष्यों को हासिल नहीं कर पाए, है ना, तो हमारी जो योजनाएँ हैं तो सिर्फ योजना सीमित तरीके से ही काम करती हैं, तो इससे बहुत ही ज़्यादा समस्याएँ भविष्य में हो सकती हैं यदि इनमें यथोचित सुधार नहीं हुआ तो। जैसे कि यहाँ पर से हम देखते हैं कि जो फंड तो दिए जाते हैं, है ना, लेकिन उनका बेहतर तरीके से उपयोग, यथोचित उपयोग नहीं हो पाता जिस उद्देश्य से वो दिए जाते हैं। जैसे यहाँ पर स्कूलों में मध्याह्न भोजन हो गया, आंगनबाड़ी में पूरक पोषण आहार वगैरह हो गया, है ना। तो ये योजनाएँ जो हैं तो केवल भोजन तक ही, भोजन ही मुहैया कराती हैं, ना कि पोषण बेहतर तरीके से पोषण गुणवत्ता युक्त पोषण नहीं उपलब्ध करवा पाती हैं।
तो इनको पोषण, ये जो कुपोषण है तो कुपोषण की समस्या से लड़ने के लिए जो कुछ समाधान हो सकते हैं तो उनके बारे में यदि डिस्कस करते हैं तो उसके लिए जैसे कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपना करके, है ना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाए तो इसमें से एक तरीका है कि सरकारी योजनाएँ जो होती हैं ना तो उनको वितरित होने वाले जो पीडीएस के ज़रिए है, है ना, तो उनमें कुछ भोजन में डाइवर्सिटी लाई जाए, विविधता लाई जाए। जैसे कि एक उदाहरण के लिए कैसे कि जैसे इसमें पोषक अनाजों की मात्रा हो, है ना, पोषक अनाज दिए जाएँ और अंडे हैं, दूध है, सोयाबीन है, इन उत्पादों को भी इसमें शामिल किया जाए, है ना, सरकारी योजनाओं में। और अब तो यहाँ पर जैसे फूड फोर्टिफिकेशन की भी स्कीम सरकार ने मतलब ये ज़ोरों शोरों से चल रहा है, तो इसमें जैसे गेहूँ, चावल, नमक, खाद्य तेल, है ना, दूध, दही, लौह, इनमें ये जो है तो iodine, zinc, vitamin A, D जैसी जो ज़रूरी खनिज विटामिन के हैं तो इनको भी बेहतर तरीके से इसमें डाला जा सकता है, है ना। तो इससे जो है तो जो गुणवत्ता जो होती है उसकी तो बढ़ जाएगी और कुपोषण की समस्या से हमें निजात मिल सकती है, है ना। तो और जो विभिन्न प्रकार की समस्याएं और विभिन्न तकनीक से भी हम इसमें सुधार ला सकते हैं, जैसे कि ये आवश्यक जो विटामिन और खनिज की कमी है तो उसको भी दूर किया जा सकता है। इसके बेहतरीन उदाहरण गोल्डन राइस को लिया जा सकता है। गोल्डन राइस जो है तो विटामिन ए का बहुत ही भरपूर मात्रा में एक अच्छा स्रोत सोर्स माना जाता है, है ना। और कई देश तो इसको नेत्रहीनता को दूर करने में भी मतलब ये सहायक है, तो ये बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सिद्ध हुआ है। तो इस प्रकार की विभिन्न नीतियों के जरिए भारत जो है तो कुपोषण की समस्याओं से निपट सकता है आसानी से। नेक्स्ट आर्टिकल है दोस्तों, चलते हैं हिंदुस्तान का आर्टिकल। तो ये है कि अब आशा नहीं दुनिया को भरमाना, ये हमारे पूर्व विदेश सचिव श्री शशांक जी के द्वारा लिखा गया है, बहुत अच्छा आर्टिकल है। तो इसमें यहाँ पर दोस्तों इस आर्टिकल में ये कहा गया है कि जो कश्मीर में मानवाधिकार के उल्लंघन का जो आरोप पाकिस्तान लगा रहा है, तो उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि कैसे, क्यों यहाँ पर जैसे कश्मीर में मानवाधिकार उल्लंघन का जो आरोप पाकिस्तान लगाया ये भारत मतलब कि नई दिल्ली को दबाव बनाने के लिए है। जैसे क्योंकि वो तो एक मामले में तो बैकफुट पे आ गया है, कश्मीर के मुद्दे पे डायरेक्ट ही तो अपने मतलब हथ हर हथकड़े हथकटके हथकंडे अपना चुका है, लेकिन उसको मुँह की खानी ही पड़ी है हर बार। तो अब उसने यहाँ पर मानवाधिकार के जो हनन का आरोप लगा करना शुरू कर दिया है, है ना। तो उसके क्योंकि प्रो, उसके प्रोपेगेंडा को तो दुनिया नहीं सुन रही है, उसने नकार दिया है सिवाय चीन के, है ना। तो वो मानवाधिकार का सहारा लेकर के पश्चिमी देशों को भारत के खिलाफ बरगलाना चाह रहा है, तो इसलिए वो मानवाधिकार उल्लंघन के आरोप भारत पे लगा रहा है लगातार कश-, जम्मू कश्मीर के मामले में। अब यहाँ पर लेकिन एक बात गौर करने वाली है कि जैसे कि यहाँ पास हम देखते हैं कि मानवाधिकार उल्लंघन के आरोप कश्मीर पे तो दिख रहे हैं, लेकिन उन्हें अपने बलूचिस्तान जो कि पाकिस्तान कश्मीर, कश्मीर पाकिस्तान का जो कब्जा वाला है, पीओके है, है ना, सिंध है, इन इलाकों पे जो पाकिस्तान फ़ौज को जो दमन है, पाकिस्तान शोषण कर रही है वहाँ के लोगों के साथ, है ना, तो उनको वो नज़रअंदाज कर रहे हैं, लेकिन उनको जम्मू कश-, यहाँ कश्मीर वाली समस्या मानवाधिकार उल्लंघन दिख रहा है, लेकिन वहाँ के मानवाधिकार उल्लंघन की बातें कोई नहीं करता है। और चाहे उसमें यहाँ पास जो अभी हाल ही में पाकिस्तान के जो विदेश मंत्री महमूद कुरैशी जी हैं तो उनका जो जानबूझकर उन्होंने इसीलिए कहा कि जो जम्मू कश्मीर को भारत को जो राज्य कहा है तो इसके पीछे यही उनका ऐसा मानना हो रहा होगा कि इसको भारत के ज़रिए कह करके मानवाधिकार के हनन का मानवाधिकारों के जो उल्लंघन का आरोप लगा कर भारत को भारत के ऊपर दबाव डाला जा सके, है ना। लेकिन वहाँ पास जो उनको अपने यहाँ जो आतंकवादियों को इसी बहाने सह भी दे, देते रह, देते रहे हैं, है ना। तो ये पाकिस्तान जो है तो झूठ जो है तो भारत के खिलाफ फैला रहा है। हालाँकि हमारे प्रतिनिधिमंडल बेहतर तरीके से उनको काउंटर कर रहे हैं। हाँ, यहाँ बस देखें तो यदि आगे यहाँ पास जो मतलब आर्टिकल में कहा गया कि जैसे पाकिस्तान कश्मीर मसले पर तो हर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जैसे कि भारत के खिलाफ बोल ही रहा है है ना। लेकिन उसके साथ भी कुछ समस्याएँ हैं यहाँ पास से, जैसे कि वहाँ मतलब आतंकी जो है तो वहाँ पास बहुत ही ज़्यादा आतंकी समस्या वहाँ भी पाकिस्तान भी जूझ रहा है आतंकी समस्याओं से। और वहीं यहाँ अपना अफ़गानिस्तान से अमेरिका जो है तो सैनिक को मतलब वापस लेना चाह रहा है, तो उससे पाकिस्तान अपनी भूमिका को वहाँ पर ज़्यादा देख रहा है। इससे वो सोच रहा है कि जो पहले मतलब पाकि जो अमेरिका पाकिस्तान से दूरी बढ़ रही थी तो शायद इसी बहाने अफ़गानिस्तान में तालिबान से समझौता के ज़रिए उसे कुछ मतलब सहयोग से पाकिस्तान कुछ अमेरिका इम्पोर्टेंस दे दे, है ना। तो इसलिए अभी वहाँ पास पाकिस्तान जो है तो भारत के ख़िलाफ़ मानवाधिकार उल्लंघन का प्रोपेगेंडा फैला रहा है। अब यहाँ पर से देखें कि भारत में भी जो सुरक्षा परिषद में भी पाकिस्तान ने भारत के ख़िलाफ़ ये उठाया तो उसमें सिर्फ उसको चीन की ही मदद मिली थी, बाकी जो पश्चिम अन्य देश जो थे तो उन्होंने तो इसे सीधा सीधा भारत का आंतरिक मामला ही समझा, उसमें बिल्कुल भी हस्तक्षेप नहीं किया। तो इसमें भी पाकिस्तान को एक प्रकार से आईना ही दिखाया गया है, है ना। और पाकिस्तान में जो ये मानवाधिकार हनन के जो आरोप लगाया है भारत पे, तो ये संयुक्त मतलब उसमें भी पाकिस्तान को मुँह की खानी पड़ी। यहाँ पर से हमारे भारत के जो प्रवक्ता रहे तो उन्होंने काफ़ी बेहतर तरीके से उसमें उनको काउंटर किया, है ना। अब यहाँ पर से पाकिस्तान शायद अब ये भी हो सकता है कि जो सितंबर में संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक हो उसमें भी पाकिस्तान मतलब इमरान खान ये मानवाधिकार उल्लंघन का आरोप लगा सकते हैं, तो उसके लिए भारत को तैयार रहना होगा। और साथ ही यहाँ पर से देखें कि उसे और तो कहीं सुरक्षा परिषद से ज़्यादा मानवाधिकार परिषद की बैठक जो है तो उसी में थोड़ा सा उसे समर्थन मिला है, तो इसलिए उसकी उत्सुकता और बढ़ी कि शायद यहाँ पर भारत को काउंटर किया जा सके। और यहाँ पर जैसे बीजिंग की समस्या है, वो हांगकांग के मुद्दे हैं, तो वहाँ पास मानवाधिकार के मुद्दे हों, चाहे पाकिस्तान के पाकिस्तान में हो रहे सिंध बलूचिस्तान, यहाँ पास मानवाधिकार के मामले, वहाँ पास उनको अपने मानवाधिकार का उल्लंघन नहीं दिख रहे हैं, है ना। तो वही बातें हैं। और यहाँ पास कश्मीर में मानवाधिकार उल्लंघन की बातें करते हैं। तो इसके हालाँकि जो पिछले उसमें हफ्ते पाकिस्तान और चीन के जो संयुक्त बयान आए थे जम्मू कश्मीर के बारे बारे में कि मानवाधिकार उल्लंघन हो रहे हैं, तो उसमें भारत भारत ने हालांकि यथोचित समय पर कड़ी आपत्ति जताई थी, जो कि बहुत ही ठीक ही मतलब सही समय पे ही किया था। तो ये हमारे लिए मतलब चीन को तो हम डायरेक्ट ऐसे नहीं कह सकते क्योंकि चीन के साथ हमारे द्विपक्षीय रिश्ते भी हैं, तो उसे भी थोड़ा विश्वास में हमें लेना ही होगा, है ना। तो हमें मतलब चीन को चीन को साथ में ही रखना होगा और वहीं हमें अपने मतलब कि पाकिस्तान को भी हमें जहाँ तक कि सरकार का ऐसा मानना है कि पाकिस्तान को भी एक मिलना मौका मिलना चाहिए, है ना। शायद है कि वो अपने यहाँ से जो आतंकवाद है उसको भी ख़त्म करे, है ना, तो मतलब ख़त्म करने के लिए तैयार हो जाए, है ना, तो ये भी हो सकता है। और वहीं हमें ये है कि द्विपक्षीय रिश्ते जो हैं तो द्विपक्षीय रिश्तों को भी थोड़ा सा बेहतर बनाने की कोशिश हो, होनी चाहिए, है ना। जिससे कि क्या होता है कि पूरी तरह से यदि हम द्विपक्षीय रिश्ते बंद कर देते हैं तो पूरे एशिया जो महाद्वीप है उसमें से एक प्रकार से यहाँ पर अस्थिरता का माहौल हो जाएगा, है ना। असल तो ये जो कि भविष्य के लिए ज़्यादा सही नहीं माना जाता है, है ना। तो वही है कि मानवाधिकार की जो रक्षा की प्राथमिकता है तो भारत तो बेहतर तरीके से दे ही रहा है, वैसे भी उसमें कोई वो नहीं है ना। तो जो मानवाधिकार के जो मानक है तो यदि देखा जाए कि कुछ देशों ने मानवाधिकार उल्लंघन के मामले में पाकिस्तान का समर्थन भी किया है तो उसके पीछे भी कुछ कारण है, है ना, कि जैसे यहाँ पर से देखते हैं कि मानवाधिकार के जो मानक जो हैं तो काफ़ी ऊंचे हैं और जम्मू कश्मीर जो प्रतिबंध लगे हैं वर्तमान परिस्थितियों के अनुसार तो वो पर आतंकी गतिविधियों को कम करने के लिए ही है, तो वो तो एक प्रकार से ठीक ही है, है ना। और जो भारत की जो मंशा है तो वो तो स्पष्ट ही है कि आतंकी घटनाएं ना हों और अलग थलग जो पाकिस्तान पड़ा है तो उसको मुख्य अलग थलग पड़े यहाँ के जो लोग हैं तो उनको भी विकास की मुख्य धारा पे लाया जाए और बेहतर तरीके से जम्मू कश्मीर का विकास किया जा सके, है ना। तो ये आर्टिकल यहाँ पास ख़त्म होता है दोस्तों। और हाँ, यहाँ पर से जो हिंदी मीडियम का हिंदी मीडियम के लिए बहुत ही मतलब अच्छी बुकें जो हैं तो प्रेपमेट की बुक को आप प्रेफर कर सकते हैं, जो कि बहुत ही यहाँ पर एक्सपर्ट द्वारा ये कंटेंट डेवलप किए गए हैं और बहुत ही अच्छी बुक है। तो आज का आर्टिकल बस इतना ही, और आप इसके बारे में अपने व्यू दें, कमेंट करें, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और निश्चित तौर पे इस आर्टिकल पे जो भी चीज़ तो उसके बारे में प्लीज़ हमें यहाँ पर बताएं। धन्यवाद।